आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
क्वेश्चन हमारे पास है कि कैपिटल एम द्रव्यमान और कैपिटल आर त्रिज्या की दो एक समान गोलाकार गेंदों को, जो दो आर लंबाई और कैपिटल एम द्रव्यमान की एक छड़ के सिरों पर चित्रानुसार जुड़ी गई है। इस संयोजन का छड़ के केंद्र से होकर जाने वाली और छड़ के लंबवत अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण का मान होगा। तो कितना होगा ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन पे। ऑप्शन में हमारे पास मान दिए हुए हैं एक सौ बावन बटे पंद्रह एम आर स्क्वायर, सत्रह बटे पंद्रह एम आर स्क्वायर, एक सौ सैंतीस बटे पंद्रह एम आर स्क्वायर या दो सौ नौ बटे पंद्रह एम आर स्क्वायर के रूप में। जहाँ पर चित्र हमें दिया हुआ है जिसमें दो गेंदें हमारे पास है और वो किस दोनों सिरों से जुड़ी हुई है, ठीक है। अब हम इसे क्या बोलते हैं, देखिए ये पूरा एक निकाय बनेगा हमारे लिए जो किससे किससे मिलकर बना हुआ होगा। एक गेंद हमारे पास है, इसे ठोस गोला हम कह सकते हैं, दूसरा गेंद हमारे पास है उससे भी ठोस गोला हम कह सकते हैं, तीसरा तीसरा यहाँ पर है एक छड़, ठीक है, जिसकी लंबाई दो आर है और प्रत्येक गेंदों के लिए उसकी त्रिज्या कैपिटल आर के रूप में प्रस्तुत हो रही है, ठीक है। तो हम अगर बात कर रहे हैं प्रत्येक गेंद के लिए पहले, क्योंकि हमें निकाय के लिए उसके जड़त्व आघूर्ण का मान निकालना है पूरा, ठीक है, तो हमें पहले देखना होगा कि गेंद का, प्रत्येक गेंद के लिए बात करें तो गेंद का उसके अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण, तो उसे हम क्या लिखें, उसे हम लिखेंगे आई गेंद के रूप में। तो ठोस गोले को हम गेंद ही कह रहे हैं, तो उसका उसके केंद्र से जाने वाली अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण का मान दो बटे पाँच, अगर उसका द्रव्यमान कैपिटल एम है और उसकी त्रिज्या आर है तो एम आर स्क्वायर के रूप में व्यक्त होती है, ठीक है। लेकिन ये हुआ क्या, ये हुआ केवल गेंद के लिए उसके ही केंद्र से होकर जाने वाले अक्ष के परितः, लेकिन हमें केंद्र जो दिखा हुआ है वो केंद्र कहाँ पर है। केंद्र देखिए बिंदु ओ पर हम मान के चलते हैं, ठीक है। तो वो दूरी अगर हम देखें कि उसके केंद्र से जो दूरी है कहाँ तक की, गेंद तक की, किसी एक गेंद तक की ही देख रहे हैं, तो वो भी हमारे पास कितनी, वो है दो कैपिटल आर के रूप में वो दूरी, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या उपयोग करें, समानांतर अक्ष प्रमेय। तो ये समानांतर अक्ष प्रमेय से इसका मान क्या होगा, आई डैश हम कह देते हैं, ये गेंद का होगा, ठीक है। प्रत्येक गेंद की हम बात कर रहे हैं, मान कितना होगा, मान तो होता है दो बटे पाँच एम आर स्क्वायर, तो ये तो होगा ही, ठीक है। साथ में अगर हम समानांतर अक्ष प्रमेय लेते हैं तो जो अक्ष है उससे दूरी हमें लेनी होगी और कैपिटल एम जो द्रव्यमान है वो हमें बताया गया, ठीक है। तो अगर वो दूरी हम देखें तो वो दूरी कितनी है, दो आर है, तो उसका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो आई डैश अगर हम गेंद के लिए निकाल रहे हैं तो बन क्या रहा है हमारे लिए, वो बनता है दो बटे पाँच कैपिटल एम आर स्क्वायर के रूप में, और ये हमारे पास बन रहा है एम, बाकी हमारे पास बनेगा चार आर स्क्वायर के रूप में, ठीक है। तो हम आई डैश गेंद के लिए अगर देख रहे हैं तो इसे हम लिख के आ रहे हैं आगे, दो बटे पाँच यहाँ पर है और ये पाँच और चार मिलकर के बीस और कुल मिलाकर के बाईस बटे पाँच यहाँ पर हो गया, M R square, M R square दोनों जगह है तो एम आर स्क्वायर जुड़ करके इतने हो गए। तो आई डैश गेंद का उस अक्ष के प्रति उस पूरे निकाय के लिए जो उसका केंद्र है, जो ओ से प्रस्तुत हुआ है, उस केंद्र के प्रति जड़त्व आघूर्ण का मान हमें मिल गया। अब गेंद की संख्या कितनी है? गेंद की संख्या दो है। तो हम इसे लिखें कि हम प्रत्येक गेंद के लिए बात कर रहे थे, अब हम बोलेंगे दोनों गेंदों के लिए। तो दोनों गेंदों के लिए इसका मान क्या होगा? इससे आई डबल डैश हम कह देते हैं गेंद के लिए, ठीक? दोनों गेंदों को मिला करके हमने कहा तो दो का गुणा कर देते हैं हम। दो गुणा यहाँ पर बनता है बाईस बटे पाँच एम आर स्क्वायर के रूप में, बराबर मान बनेगा चवालीस बटे पाँच एम आर स्क्वायर, ठीक है? I double dash double dash है गेंद, गेंदों का, ठीक है? अब ये तो हो गया हमारे पास। इसके अलावा निकाय के रूप में और क्या है हमारे निकाय को पूर्ण बनाने के लिए एक छड़ है। छड़ की लंबाई कितनी? दो आर. अनुसार हम लिखेंगे छड़ का छड़ का उसके केंद्र से और उसके लंबाई के लंबवत अक्ष से होकर जाने वाले केंद्र से होकर जाने वाले अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण। तो छड़ का जड़त्व आघूर्ण हम डायरेक्टली लिखते हैं इसे, ठीक है? जड़त्व आघूर्ण वो कितना होगा? वो यहाँ पर आई, हम इसे लिख देंगे छड़, ठीक है? केवल छड़ हम लिखेंगे, मान आएगा वो आएगा एक बटे नीचे बारह एम हम लिखें और ये आर का बनता है दो आर और इसका बन जाएगा स्क्वायर। तो ये कितना बन रहा है हमारे लिए? ये हमारे बन रहा है एम चार आर स्क्वायर बटे बारह के रूप में। तो चार ये बनता है तीन, तो हमारे पास छड़ का कितना हो गया एम आर स्क्वायर बटे तीन के रूप में। ये है आई छड़ के प्रति जड़त्व आघूर्ण, छड़ का जड़त्व आघूर्ण उस अक्ष के प्रति, उस केंद्र के प्रति, ठीक है। तो कुल जड़त्व आघूर्ण उस निकाय का कितना होगा? तो निकाय का जड़त्व आघूर्ण आई के रूप में प्रस्तुत कर देते हैं, आई ओ हम कह देते हैं, ठीक है। वो कितना होगा? आई छड़ और हमने क्या देखा था गेंद के लिए, तो आई डबल डैश गेंद के लिए। तो ये कुल मिलाकर किस निकाय का जड़त्व आघूर्ण होगा केंद्र ओ के प्रति। तो आई ओ के रूप में हम प्रस्तुत कर रहे हैं उसे। आई छड़ का मान हमारे लिए बना है एम आर स्क्वायर बटे तीन के रूप में, और यहाँ पर आई डबल डैश गेंद का कितना बना है चौवालीस बटे पाँच, और ये बनता है एम आर स्क्वायर के रूप में। इतना हमें मिला। इसे हम आई ओ के रूप में लिखते हैं तो ये हमारे पास बनेगा नीचे पंद्रह, ऊपर पाँच का अगर हम गुणा करें तो उधर पाँच आएगा, और धन हम चौवालीस के साथ अगर तीन का गुणा करें तो तीन चौक बारह और तेरह के रूप में एक सौ बत्तीस और पाँच यहाँ पर आता है। तो हम इसे डायरेक्टली क्या लिखें, आई नॉट के रूप में हम इसे लिखते हैं एक सौ बत्तीस था तो एक सौ सैंतीस हो जाएगा, एक सौ सैंतीस बटे पंद्रह एम आर स्क्वायर के रूप में। ये हमारे पास आंसर आया निकाय के लिए उसका जड़त्व आघूर्ण का मान। ये ऑप्शंस में देख लें तो ऑप्शंस हमारे में कौन सा आ रहा है, ऑप्शन सी जो होता है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।